नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल NEXT9NEWS में। मैं आपकी होस्ट प्रांशी राठौर। उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में करारी हार का सामना करने के बाद अब samajwadi party के संरक्षक मुलायम सिंह यादव के परिवार के सदस्यों में किस तरीके से नाराजगी देखने को मिल रही है, वो नाराजगी जग जाहिर होती हुई नजर आ रही है। चाचा और भतीजे सपा अध्यक्ष akhilesh yadav और प्रगतिशील samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष शिवपाल सिंह यादव एक दूसरे से इस वक्त नाराज हैं। 26 मार्च के दिन akhilesh yadav ने लखनऊ के सपा कार्यालय में एक बैठक बुलाई और उस बैठक में आमंत्रित नहीं किया अपने चाचा shivpal yadav को, जिसके चलते वह अपनी नाराजगी को जाहिर करते हुए देखे गए मीडिया के सामने। और इसके बाद वह दिल्ली पहुंचे, अपने बड़े भाई यानी कि नेताजी मुलायम सिंह यादव से मुलाकात की और अपने घर इटावा वापस लौट गए। लेकिन अचानक से उन्होंने सीएम योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की और अटकलें शुरू हो गई। राजनीति की दुनिया में सियासत गर्माती हुई नजर आई कि वह बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। लेकिन इन अटकलों के बीच उन्होंने सपा के कद्दावर नेता Azam Khan से मुलाकात की। Azam Khan से मुलाकात के बाद जब वह सीतापुर जेल पहुंचे, सीतापुर जेल में Azam Khan से मुलाकात की, लेकिन वापस लौटे उस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत की और निशाना साध दिया अपने ही परिवार पर। samajwadi party पर उन्होंने निशाना साधा, कहा कि नेताजी चाहते, अगर akhilesh yadav चाहते तो Azam Khan की रिहाई हो सकती थी, उनके लिए वह धरना प्रदर्शन कर सकते थे, उनके लिए वह कानूनी लड़ाई लड़ सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। Azam Khan बहुत ही अनुभवी नेता हैं और उनकी खूबियों पर वह अब सीएम योगी आदित्यनाथ से बातचीत भी करेंगे। Azam Khan को लेकर कयास लगाए जा रहे हैं कि रिहाई के बाद Azam Khan bharatiya janata party में शामिल हो सकते हैं। ए आई एम आई एम से भी उन्हें शानदार ऑफर मिल चुका है। दरअसल असदुद्दीन ओवैसी ने भी उन्हें पत्र लिखकर भेज दिया, शायद वह भी अपनी पार्टी में उन्हें, अ, शामिल कराना चाहते हैं। लेकिन Azam Khan जो सपा से इस वक्त नाराज हैं और नाराजगी इस कदर देखने को मिली कि जब सपा के प्रतिनिधि मंडल उनसे मिलने पहुंचे तो उन्होंने मिलने से साफ तौर पर इनकार कर दिया। बता दें आपको, तकरीबन 26 महीनों से वह सीतापुर की जेल में बंद है। Azam Khan को लेकर लगातार मुस्लिम नेता अपनी बात रख रहे हैं और सपा पर जमकर निशाना साध रहे हैं। मुलायम सिंह यादव के कुनबे में जिस तरीके से बीते कई दिनों से अंदरूनी झगड़े की आहटें सुनाई दे रही थीं, अब देखने को मिल रहा है कि नाराजगी साफ तौर पर नजर आ रही है। akhilesh yadav shivpal yadav पर निशाना साध रहे हैं, shivpal yadav akhilesh yadav पर निशाना साध रहे हैं। इसी बीच shivpal yadav ने अपने इंटरव्यू में तमाम बातें शेयर की। ना सिर्फ वह इस वक्त राजनीति की दुनिया में उनसे नाराज हैं, बल्कि पर्सनली भी वह कई हद तक उनसे नाराज हुए हैं। जिस तरीके से सपा में उनका अपमान हुआ है, उनकी बातों को नहीं माना गया है। लेकिन इसी दौरान देखने को मिला है कि मुलायम सिंह यादव के खिलाफ एक बेहद बड़ी खबर आ चुकी है। दरअसल बयान जारी किया है हाल ही में Azam Khan के समर्थन में एक मौलाना ने। आखिरकार वह क्या कहते हैं, आखिरकार किस तरीके से वह मुलायम सिंह यादव पर जमकर बरस पड़े हैं, जरा देखिए ये रिपोर्ट।
samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav और प्रगतिशील samajwadi party के अध्यक्ष शिवपाल सिंह यादव एक दूसरे से इस वक्त काफी ज्यादा नाराज हैं। चाचा भतीजे एक दूसरे पर जमकर निशाना साधते हुए देखे जा रहे हैं। राजनीति की दुनिया में जहां एक तरफ हलचल मची हुई है, वहीं दूसरी ही तरफ चर्चित यादव परिवार के सदस्य एक दूसरे से दूर होते हुए नजर आ रहे हैं। जहां एक तरफ samajwadi party के संरक्षक मुलायम सिंह यादव की छोटी बहू अपर्णा बिष्ट यादव bharatiya janata party में शामिल हो चुकी हैं। अपर्णा के बाद shivpal yadav की बीजेपी में शामिल होने की अटकलें इस वक्त तेज हैं। हाल ही में Azam Khan को लेकर shivpal yadav ने अपने ही परिवार पर निशाना साध दिया और अब परिवार के मसले पर shivpal yadav से मीडिया में बातचीत की जा रही है। हाल ही में उनसे सवाल पूछा गया मुलायम सिंह यादव के साथ नाराजगी को लेकर। उन्होंने कहा है कि मुलायम सिंह यादव से वह बिल्कुल भी नाराज नहीं है, लेकिन Azam Khan की गिरफ्तारी को लेकर उन्होंने कहा कि मैंने मुलायम सिंह यादव को लेकर केवल इतना कहा कि उन्हें Azam Khan के मुद्दे को लोकसभा में उठाना चाहिए था। वहीं उन्होंने अपनी रणनीतियों पर भी बातचीत की है। लेकिन इन सब चीजों से हटकर अगर बात की जाए मुलायम सिंह यादव के बारे में, मुलायम सिंह यादव जो इस वक्त कई लोगों के निशाने पर बने हुए हैं, मुस्लिम नेता खिलाफ हो चुके हैं akhilesh yadav के, तो वहीं मुलायम सिंह यादव पर अब निशाना साध दिया है। मुलायम सिंह यादव के खिलाफ एक बेहद बड़ी खबर आ चुकी है। खबर ये है कि मुलायम सिंह यादव के खिलाफ बोल पड़े हैं अब अब बरेली के मौलाना शहाबुद्दीन। जी हां, शहाबुद्दीन ने मुलायम सिंह यादव पर अपने गुस्से को जाहिर किया है। अपना गुस्सा पत्र उन्होंने किस तरीके से लिख दिया है। दरअसल आपको बता दें कि जहां एक तरफ Azam Khan को लेकर मुस्लिम नेता मांग कर रहे हैं उनकी रिहाई को लेकर, वहीं हाल ही में मुलायम सिंह यादव से
Azam Khan की रिहाई को लेकर एक सवाल पूछा। उन्होंने मुलायम सिंह यादव से पूछा है कि आखिर Azam Khan के मामले में वह चुप्पी क्यों साधे हुए हैं। जी हां, अब तक मुलायम सिंह यादव ने इस मामले को लेकर कुछ नहीं कहा है। वहीं ऑल इंडिया तंजीम उलमा ए इस्लाम के राष्ट्रीय महासचिव moulana shahbuddin razvi ने मुलायम सिंह यादव को पुराने दिन याद दिलाते हुए अपनी बात कही है। वह कहते हैं कि आपको Azam Khan ने ही मौलाना मुलायम की उपाधि से नवाजा था। यदि अब भी Azam Khan के मामले में चुप्पी नहीं टूटी तो वह मानेंगे कि आपका मुसलमानों के मुद्दों से कोई भी वास्ता नहीं रह गया है। इतना ही नहीं, वह कहते हैं कि akhilesh yadav के पहले चुनाव को लेकर कि उनके मुख्यमंत्री बनने तक का Azam Khan ने गांव-गांव जाकर झोली फैलाकर वोट की भीख मांगी थी। वह लिखते हैं कि बड़े ही अफसोस की बात है कि जब उन पर Azam Khan पर विपत्ति आई तो सपा ने उन्हें अकेला ही छोड़ दिया। वह प्रदेश के मुसलमानों का दर्द इस खत के जरिए व्यक्त किए हैं। आप संसद सदस्य हैं, आपने सदन में नरेंद्र मोदी के दोबारा मंत्री बनने पर उनको बधाई दी, लेकिन सदन में आपने कभी Azam Khan की रिहाई के लिए आवाज नहीं उठाई है। इतना ही नहीं, मौलाना ने अपनी बात इस पत्र में और भी तरीके से लिखी। वह कहते हैं कि नरेंद्र मोदी जी दोबारा प्रधानमंत्री बन गए, आपके उनसे संबंध भी अच्छे हैं, आप Azam Khan की रिहाई के लिए प्रधानमंत्री से बात करें। इस तरीके से मुलायम सिंह यादव को लेकर उन्होंने अपनी बात रखी है। शहाबुद्दीन रज़वी जो राजनीति की दुनिया का जाना माना नाम है और वह लगातार सवाल खड़े कर रहे हैं मुलायम सिंह यादव पर, तो वहीं akhilesh yadav पर भी। akhilesh yadav के खिलाफ उतरते हुए नजर आए हैं कई नेता, जैसा कि हमने आपको बताया है बीती पिछली रिपोर्ट में। मुलायम सिंह यादव जो इस वक्त चुप्पी साधे हुए हैं Azam Khan के मामले पर, लेकिन सभी को इंतजार है कि जल्द ही वह बोलेंगे और जरूर कोई बड़ा फैसला लेंगे। मालूम हो akhilesh yadav ने बीते कुछ दिनों पहले ही ये बयान दिया कि हम कानूनी लड़ाई लड़ेंगे, हम प्रयास करेंगे Azam Khan को जेल से रिहा कराने में। अब सभी को इंतजार है कि आखिरकार वह वक्त कब आएगा, लेकिन कयास लगाए जा रहे हैं कि ईद से पहले Azam Khan की रिहाई हो सकती है। जिस तरीके से लोग उनके खिलाफ खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं, ऐसे में देखा जाए तो मुलायम सिंह यादव के लिए ये बेहद चौंकाने वाली खबर है। आने।
आप सभी ने देखा जाना इस रिपोर्ट के जरिए कि कैसे samajwadi party अब टूटती बिखरती हुई नजर आ रही है। बीते पिछले एक रिपोर्ट में हमने आपको बताया था कि akhilesh yadav अकेले पड़ते हुए नजर आए हैं, कई नेताओं ने उनका साथ छोड़ दिया है, मुस्लिम कार्यकर्ताओं ने उनका साथ छोड़ा है और मुस्लिम कार्यकर्ता, मुस्लिम नेता इस वक्त मांग करते हुए नजर आ रहे हैं कि जल्द से जल्द Azam Khan को रिहा कर दिया जाए। आपको बता दें, Azam Khan पर तकरीबन 80 मामले दर्ज हैं और इन मामलों के चलते वह जेल में बंद है। हालांकि अब एक मामले में उन्हें जमानत मिलना बाकी रह गया है और जल्द ही उन्हें जेल से रिहा किया जा सकता है। शायद ईद से पहले Azam Khan जेल से बाहर आ सकते हैं। इस प्रोग्राम में इतना ही। बाकी के तमाम अपडेट्स जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल next9news से।